अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज rubinaansarikitchen में आपके लिए Daal Haryali तैयार हो रही है। एक cup हरी छिलकों वाली मूंग की दाल को मैंने धो लिया है, साफ़ कर लिया है, भिगोया नहीं था। इसी cup से आधा cup मैंने अरहर की दाल ली और इसे धोकर आधा घंटा पहले भिगो दिया था। ये फूल गई है। ये दोनों दालें मैंने कुकर में डाल दी हैं। दो टेबलस्पून मेथी के लेकर मैंने उसे धोकर भिगो दिया था ताकि इसका मीठापन निकल जाए। ये भी साथ में शामिल कर दिया है। एक टीस्पून नमक और क्वार्टर टीस्पून हल्दी का डाला है। नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर लीजिएगा। दो बड़े साइज़ की हरी मिर्चें जो तेज़ हैं, ये रफली चॉप डाल दी हैं। अब इसमें मैं एक jug पानी का डालूँगी और इसे अच्छी तरह से मिक्स करूँगी और मिक्स करने के बाद फिर हम कुकर को बंद करके इसे गलने के लिए रखेंगे। इस कुकर को एहतियात से आप हैंडल कीजिएगा। इसकी ये जितने भी होल्स वगैरह हैं इन्हें मैंने चेक कर लिया था कि ये बंद ना हो। अब मैं इस पर वेट लगा रही हूँ, फ्लेम मीडियम हाई करूँगी और फिर मिलते हैं। व्यूअर्स, वेट ने चलने में दो मिनट ली हैं, फ्लेम मीडियम कर रही हूँ। पाँच से सात मिनट तक मैंने इसे पकाया है, फ्लेम ऑफ कर दिया है। व्यूअर्स, अब मैं वेट हटा रही हूँ क्योंकि वेट चलना बंद हो चुका था। इसे खोल रही हूँ और चेक करते हैं। देखिए कितनी अच्छी तरह से गल गई है और गाढ़ी भी हो गई है। इसे मैं थोड़ा सा घोटूंगी, बहुत ज़्यादा घोटना नहीं है क्योंकि ये आराम से घुट जाएगी इसी चम्मच की मदद से। अब दो टेबलस्पून इसमें धनिया के डालूंगी। अगर आप चाहें तो इसमें पानी डाल के इसे पतला कर सकते हैं इस स्टेज पे और इसे उबाल लगा लीजिएगा, लेकिन क्योंकि मुझे पतला नहीं चाहिए इसलिए अब मैं इसे ढक के साइड पे रख रही हूँ और यहाँ हम Baghar तैयार करते हैं। व्यूअर्स, फ्राई पैन चूल्हे पे रखा हुआ है। क्वार्टर cup cooking oil का मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसमें आधा टीस्पून मस्टर्ड के सीड डाल रही हूँ एहतियात से, ये उछलते हैं। एक बड़ी इलायची डाल रही हूँ, इन दोनों को थोड़ा सा खुशबू आने तक भून रही हूँ। अब इसमें एक टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा और दो pinches कलौंजी सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक डाल दिए हैं। तीन साबुत सुर्ख मिर्चें और चार से पाँच लहसुन के जवे जो रफली चॉप थे वो भी मैंने डाल दिए हैं। इन्हें मिक्स करके और इसमें कढ़ी पत्ता डालूंगी। एक फ्रेश कढ़ी पत्ते की शाख ले ली है, दस से बारह इसमें पत्ते हैं, ये डाल दिए हैं। बड़ी अच्छी सी इनकी खुशबू आ रही है। इन्हें मिक्स किया है। एक दरमियाने साइज़ की प्याज जो कि मैंने omelette style में कट की है वो डालूंगी और वो डालने के बाद फिर हम इसे थोड़ा सा पिंक होने तक चलाते हुए फ्राई करेंगे। ये देखिए, इसे मैं थोड़ा सा टाइम दूंगी अभी, तो फिर हम मिलते हैं थोड़ी देर बाद।
व्यूवर्स, एक मिनट लगा और प्याज देखिए किनारों से थोड़ी गोल्डन हो रही है, पिंक हो चुकी है। अब मैं इसमें एक इंच का अदरक का टुकड़ा जो रफली चॉप्ड है और तीन बड़ी हरी मिर्चें जो कि काफ़ी स्पाइसी हैं, ये मैंने काट के डाल दी हैं। अब इन सबको हम मिक्स कर रहे हैं और गोल्डन होने तक फिर हम मिलते हैं। ये देखिए व्यूवर्स, अच्छी खासी प्याज गोल्डन हो गई है, लेकिन अभी ये थोड़ा सा टाइम लेगी। तकरीबन दो से तीन मिनट में Baghar तैयार हो गया है। फ्लेम ऑफ करके मैं इसे उतार रही हूँ और यहाँ दाल ला रही हूँ। अब मैं इसमें Baghar डालूँगी और Baghar डालने के बाद इसे मिक्स करके और थोड़ी सी देर के लिए फिर हम ढक कर रखेंगे ताकि इसकी खुशबू Baghar की तमाम दाल में मिक्स हो जाए। तो फिर मिलते हैं तीस से पैंतीस सेकंड के बाद। व्यूवर्स, अब आपके लिए ये डिश आउट हो रही है। देखिए कितना खूबसूरत सा टेक्सचर है और कितनी अच्छी खुशबू आ रही है, गाढ़ी सी है ये। ये देखिए व्यूवर्स, मज़ेदार और खुशबूदार सी Daal Haryali तैयार हो चुकी है। मैंने इसे थोड़ा सा गाढ़ा रखा है क्योंकि रोटी के साथ सर्व करूँगी। इसे आप नान या चपाती के साथ भी सर्व कर सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार लगती है। इसे मैंने इमली की चटनी और सलाद के साथ सर्व किया है। आप अचार भी सर्व कर सकते हैं। आप इसे चावल के साथ दीजिए, सबको बहुत ही पसंद आएगी। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर और लाइक भी कीजिएगा। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। अस्सलाम वालेकुम और अल्लाह हाफिज़।